अगर आप एक Android यूजर हो अगर आप Android में बिगिनर हो और आप अपने किसी वीडियोज इमेज़ या तो अप्लिकेशन को शेर करना चाहते हो शेरिट की हेल्प इसे लेकिन आपको नहीं पता कि आपको शेर कैसे करना है शेरिट का यूज करके अपने वीडियो इमेज़ या आप्लिकेशन को तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए पहुत यानि पहुत यूज करूंगा कि आप शेरिट की हेल्प से एक मोबल से दूसरे मोबल में कोई भी वीडियोज आप्लिकेशन या तो फोटोज को किस तरह की से शेर कर सकते हैं वह वी 2020 में यह जो मैठोड म के वारे में हरु कोई जानता है हरु किसी को पता है कि शेरिट कैसे यूज करना है लेकिन जो बिगिनर रोते कभी कभी ऐसे और भी लोग है जिने शेर करना शेरिट का यूज करके शेर फाइल्स करना नहीं आता है अभी तक नहीं आता है तो यह से वीडियो उन बिगिनर्स लोगों के लिए हैं जिने शेरिड का यूज़ करके फाइल को ट्रांसफर करना नहीं आता है तो यहां पर आभी मैं आपको लेफ्ट वाले मोबाइल से राइट वाले मोबाइल में तीनों भी छीज़े शेर करके बतांगा तो सबसे पहले लेफ्ट वाले मोबाइल से राइट है वह आपको one time process करना पड़ेगा तो यहाँ पर मैं सबसे पहले application share करके बताऊंगा तो यहाँ पर आप कोई भी application को select कर सकते जिसको आप send करना चाहते हैं उसके बाद नीचे आपको send का एक button मिलेगा वह tap करने के बाद यह आपको one time process यहाँ पर complete करना पड़ेगा यह काफी important है इसकी बना share नहीं होगा तो यहाँ पर आपको barcode का scan करना है नहीं कि left वाले mobile राइट वाले mobile के code को scan करेगा तो just like this आपको यहाँ पर scan करना है और आपको यही method का use करना है तो because इससे कहें कि एक दिम strict भी होगा और quickly transfer भी हो जाएगा verify भी हो जाएगा तो यहाँ पर देख लो application यहाँ पर share हो रहा है अभी videos और photos को share करने के लिए आपको फिर से scanning का process नहीं करना होगा यह one time का ही process है अभी आप application तो आपने application में आना है और यहाँ से आप कोई भी video को select कर सकते हैं जिसको भी आप यहाँ पर share करना चाहते हैं तो यहाँ से मैं कुछ videos को select कर लेता हूं जिसको मैं थोड़ा long वाले video को share करूंगा ताकि आपको यहाँ पर दिखे कि एक दे exactly rightly यहाँ पर share हो है तो यह मैंने select कर लिया और यह मैंने select कर लिया तो दो वीडियो को मैंने यहाँ पर select कर लिया है let's send it तो यहाँ पर quickly हो गई है तो बस उसके बाद यह one time scanning का process होता है उसके बाद आप यहाँ पर कोई भी files को share कर सकते हैं तो यहाँ पर देख लो फोटो शेयर करने के लिए फिर से आपको photos वाले section में जाना है और photos वाले section में जाने के बाद यहाँ पर आप कोई भी photos को select कर सकते हैं जिसको भी आप send करना चाहते हैं तो यहाँ से मैं कछ दो तिन चार पाच फोटोस को मैं select कर लेता हूं तो लेट से यहाँ पर मैं दो फोटोस को मैंने select के तीसरा यह चोग था यह पाच वा और लेट से लग देए 6 तो यहाँ पर मैं 6 फोटोस को share कर रहा हूं तो बस आपको नीचे send वाले button पर टाप करना है और यहाँ पर पूरे photo एक left से right में आ चुका है तो काफी easiest है यहाँ पर आप जब भी फाइल्स को share करें तो make sure कि आप जो बाइक कोड स्कैनिंग का जो प्रोसेस होता है उसको ही follow करिए और इसकी help से एक दम strictly भी होगा और यह fastly आपके एक मोबल से दूसरे मोबल में फाइल से इसले ट्रांसपर हो जाएगा तो यह जो आज का वीडियो था यह only for beginners लोगों के लिए था जिर शेरिट अभी तक यूस करना नहीं आता है अगर आता है तो proper way में नहीं आता है उनके files transfer नहीं होते हैं तो यह सिफ उन beginners लोगों के लिए था तो यह 2020 में और आपको आगे भी future में share it का यह वीडियो आप लो to mobile second mobile in 2020.